आफत की बारिश से मध्य प्रदेश में मचा हाहाकार। नमस्कार, आप देख रहे हैं एमपी न्यूज, आपके साथ मैं हूं नम्रता बुंदेला। एमपी न्यूज के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मध्य प्रदेश में जिधर नजर घुमाओ उधर पानी ही पानी नजर आ रहा है। मध्य प्रदेश में हुई रिकॉर्ड तोड़ बारिश ने कई सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। मौसम वैज्ञानिकों की अगर हम माने तो इस दौरान इस दो दिनों में जो बारिश हुई है उसने कई सालों के रिकॉर्ड को तो तोड़ ही दिया है, साथ ही पूरा मध्य प्रदेश का जल स्तर कई गुना बढ़ चुका है। हमारे संवाददाता धर्मेंद्र यादव इस वक्त हमसे जुड़े हुए हैं। धर्मेंद्र जी, हम आपसे जानना चाहेंगे कि किस तरह के हालात इस वक्त मध्य प्रदेश में बने हुए हैं। आफत की ये बारिश कही जा रही है, जल स्तर लगातार बढ़ता जा रहा है, बारिश थमने का नाम नहीं ले रही है। तो इस वक्त मध्य प्रदेश के हालातों पर अगर हम नजर डालें तो क्या हालात इस वक्त पूरे मध्य प्रदेश के बने हुए हैं? कहां ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है, कहां रेड अलर्ट जारी किया गया है और ये सिलसिला आखिर कब तक चलने वाला है?
देखिए नम्रता, मैं आपको बता दूं कि इन अभी पूरा जो मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में पिछले अट, जो है 48 घंटे से लगातार मूसलाधार बारिश यहाँ पे जारी है। और, और जो मौसम विभाग ने कहा है कि अगले जो दो दिन हैं, अगले दो दिनों तक भी लगातार इसी प्रकार से बारिश होती रहेगी। और मौसम विभाग ने जो एक अलर्ट और जारी किया है, उसमें हम बता दें आपको रेड अलर्ट, रेड अलर्ट में जो खरगोन, अलीराजपुर, jhabua, धार और ratlam, ये जो ज़िले हैं इनको रेड अलर्ट में रखा गया है, क्योंकि यहाँ पे भारी से भारी बारिश हो सकती है। और उसके अलावा बात करें हम ऑरेंज अलर्ट में, तो ऑरेंज अलर्ट में बुरहानपुर, barwani, इंदौर, उज्जैन, देवास, शाजापुर, आगर, नीमच और मंदसौर, इसको जो है ऑरेंज अलर्ट में रखा गया है, क्योंकि इसमें भी कहीं ना कहीं मध्यम से तेज बारिश कहीं ना कहीं यहाँ पे जो इनका पूरा ज़िला है इस ज़िले में हो सकती है। और उसी के बाद उसी के साथ बात करें हम येलो अलर्ट में, तो येलो अलर्ट में भोपाल, विदिशा, होशंगाबाद संभाग जो है उसको रखा गया है और खंडवा जो ज़िला है उसको भी यहाँ पे येलो अलर्ट में रखा गया है। तो लगातार हम बात करें पूरे मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में लगातार मूसलाधार बारिश जारी है। चाहे शिप्रा नदी हो, चाहे नर्मदा नदी हो, वो सभी लबालब भर चुकी है, पूरी नदियाँ उफान पे है और जो नाले हैं, जो रपट बनी हुई है सड़कों पर, वो भी उफान पे है। और इसी के साथ सभी जो अलग अलग ज़िले हैं उनका संपर्क दूसरे ज़िलों से टूट चुका है और यातायात कहीं ना कहीं रुक चुका है। तो यह जो अलर्ट है ये लगातार आने वाले दो दिनों तक जारी रहेगा और ये ये जो मूसलाधार बारिश का दौर भी पूरे मध्य प्रदेश में दो दिनों तक लगातार बना रहेगा।
जी बिल्कुल, तो लगातार दो दिनों तक यही सिलसिला चलने वाला है। नदियां उफान पर आ चुकी हैं, डैम के गेट खोल दिए गए हैं, जल स्तर लगातार बढ़ता जा रहा है और देखने वाली बात होगी कि ये सिलसिला आखिर दो दिनों के बाद थमता है तो किस तरह की बारिश अब मध्य प्रदेश में होगी और कब मध्य प्रदेश के लोग आफत की इस बारिश से राहत की सांस ले पाएंगे। लेकिन धर्मेंद्र जी, इसके आगे एक सवाल और यहाँ पर सामने आता है। मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी अगर हम इंदौर की बात करें तो इंदौर में भी कई सालों का रिकॉर्ड टूटा है और कई लोग हैरान हो गए हैं कि आखिर इतनी बारिश इस साल इंदौर में कैसे हुई है, क्योंकि पूरा सावन का महीना निकल चुका था, लोग उम्मीद छोड़ चुके थे कि अब शायद बारिश इस साल नहीं होने वाली है ज्यादा मात्रा में, लेकिन बीते दो दिनों ने सभी लोगों को हैरत में डाल दिया है। इंदौर के क्या हालात इस वक्त बने हुए हैं, इंदौर का जल स्तर किस तरह से बढ़ा है और इंदौर में क्या इसी तरह के हालात रहने वाले हैं अगले दो तीन दिनों तक भी?
जी हाँ, हम आपको बता दें कि इंदौर में भी जिस प्रकार से जब जून में बारिश की शुरुआत हुई थी उस समय जो है बारिश काफ़ी अच्छी अच्छी गिरी थी। उसके उसके बाद लगातार जो है बारिश कम होती गई। और हम आपको एक चीज़ और बताएं कि ये जो पूरा महीना था सावन का, वो पूरा महीना सूखा गया है सावन का। लोगों के माथे पे चिंता की लकीरें यहाँ पे आने लगी थी कि जो जिस प्रकार से पानी की जो मात्रा है वो इंदौर में कम होती जा रही थी, जो भू भूजल स्तर है इंदौर का वो भी लगातार गिरते जा रहा था। तो लोगों को ऐसा आभास हुआ था कि इस साल इंदौर में मानसून मेहरबान नहीं होगा। लेकिन जब यहाँ पे पिछले तीन चार दिनों से पानी गिरने पानी गिरने की शुरुआत हुई तो उस समय तो काफ़ी कम बारिश थी, लेकिन पिछले 24 घंटे की बात करें तो पिछले 24 घंटे में इंदौर में करीबन 11 इंच से अधिक पानी यहाँ इंदौर में गिर चुका है। ये भी एक रिकॉर्ड है, कई वर्षों का रिकॉर्ड यहाँ पर टूटा है, क्योंकि जिस प्रकार से इंदौर में पाँच से छः इंच बारिश जब शुरुआत में गिरती थी उस समय इंदौर में जल भराव की समस्या काफ़ी उत्पन्न होती थी, लेकिन अब 11 इंच से ज़्यादा पानी जब यहाँ पे गिरा है तो काफ़ी दिक्कतों का सामना इंदौर के लोगों को करना पड़ा। जब हम बात करें अलग अलग क्षेत्रों की तो बाणगंगा क्षेत्र हो गया, इंदौर का जो मालवा मिल का क्षेत्र हुआ, जो मिल क्षेत्र है, जो जो निचली बस्तियां हैं, जो मध्यम वर्गीय जो लोग हैं, उनके जो घरों में पानी काफ़ी भराया है, क्योंकि वहाँ पे जिस प्रकार से जो नाले बने हुए हैं आसपास आसपास के नालों में काफ़ी पानी यहाँ पे गिर गिरने के बाद आया। उसके बाद जो यहाँ पे जो आसपास का जो क्षेत्र था, जो गली थी, जो मोहल्ले थे, छोटी छोटी गलियों में भी काफ़ी पानी भराया गया। करीबन जो है आठ से नौ नौ इंच जो फीट पानी यहाँ पे इंदौर में अलग अलग कॉलोनी में भराया। और उसके बाद जो जिला प्रशासन है, नगर निगम के जितने कर्मचारी, नगर निगम का पूरा अमला और जो पुलिस विभाग का पूरा अमला, ये यह करीबन आधी रात से लोगों को बचाने में जुटे रहे। हम बात करें इंदौर के जिला प्रशासन की और निगम आयुक्त की, तो नगर निगम का अमला और इंदौर का जिला प्रशासन सुबह से ही यहाँ पे अलर्ट पे था और सभी लोग करीबन सुबह छः से सात बजे के आसपास अपने अपने क्षेत्र में निकले और जिला कलेक्टर ने भी पूरा इंदौर में भ्रमण किया और जितने भी एसडीएम और एडीएम थे उनको साफ निर्देश दिए गए कि सभी को अपने अपने क्षेत्र में निगरानी रखना है, किसी प्रकार की दिक्कत परेशानी लोगों को ना आए। जो निचली बस्तियां हैं वहां से लोगों को निकालना है। तो एसडीआरएफ की टीम भी यहां पे लगाई गई थी। करीबन छः से सात यहाँ पे जो वोट है उनको यहाँ पे लगाया यहाँ लगाया गया था और उन लोगों को निकालने के लिए काफ़ी मशक्क़त यहाँ करना पड़ी, क्योंकि जो निचले इलाके हैं काफ़ी सकड़ी गलियाँ थी, काफ़ी छोटी छोटी गलियों में लोग वहाँ पे रहते थे और जो कॉलोनी है उन कॉलोनी से लोगों को निकालना काफ़ी मशक्क़त का काम यहाँ पे करना पड़ा। उसके साथ साथ इंदौर के सांसद शंकर लालवानी और जो मंत्री हैं तुलसीराम सिलावट जी, वो भी यहाँ पे लगे रहे और पूरे पूरे समय उन्होंने लोगों को हिदायत दी कि जिस प्रकार से लोगों को अब अपना घर छोड़ के निचले जो निचले इलाके हैं वहाँ से घर छोड़ के बाहर निकलना चाहिए, क्योंकि अगले आने वाले दो दिन यहाँ पे इंदौर अलर्ट पे है, क्योंकि इंदौर में ऑरेंज अलर्ट पिछले अगले दो दिन तक इंदौर में ऑरेंज अलर्ट रहेगा। तो यही जो है जिला प्रशासन ने कोशिश की है कि जितने निचले इलाके हैं, जितने बाहर के जो, जो लोग हैं इन इलाकों में रहने वाले, उन लोगों को बिल्कुल सावधानी से निकाल के और कहीं सुरक्षित जगहों पे ले जाया जाए। और उसके बाद अब इंदौर में स्थिति थोड़ी सामान्य नज़र आ रही है, क्योंकि इंदौर में अभी फ़िलहाल जो बारिश का रौद्र रूप हमने रात में और जो सुबह देखा था उसकी उसमें कहीं ना कहीं कमी होती नज़र आई है। और अभी फ़िलहाल में इंदौर की स्थिति फ़िलहाल ठीक है, क्योंकि इंदौर में जिस प्रकार से पूरा अमला रात भर और अभी सुबह तक पूरा अमला यहाँ पे लगा रहा, लोगों ने मदद की, जनप्रतिनिधि भी अपने अपने क्षेत्र में डटे रहे और उसी के साथ पूरा अमला यहाँ पे लगा रहा। और अभी फ़िलहाल में जो स्थिति इंदौर की वो अभी सामान्य होती नज़र आ रही है।
जी बिल्कुल, तो स्थिति तो सामान्य होती नजर आ रही है। अगले दो तीन दिनों में देखने वाली बात होगी कि ये बारिश का सिलसिला किस तरह से थम पाता है। लेकिन जो लोग पहले मानसून के नहीं आने से मायूस नजर आ रहे थे, वही लोग अब ज्यादा मानसून आ जाने की वजह से अब परेशान होते नजर आ रहे हैं। आफत की इस बारिश ने सभी के लिए एक आफत खड़ी कर दी है। प्रशासनिक अफसरों की बात करें, जनप्रतिनिधियों की बात करें, तो सभी फील्ड में जाकर अपनी अपनी तरफ से पूरा काम कर रहे हैं, लोगों को राहत पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन छोटी छोटी बस्तियों की, जिस तरह से धर्मेंद्र यादव ने हमको बताया कि छोटी-छोटी बस्तियों के हालात इस वक्त बहुत ही चिंताजनक स्थिति में बने हुए हैं। छोटी-छोटी गलियां हैं, छोटे-छोटे मोहल्ले हैं, वहां के लोगों को इस वक्त ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन जिस तरह से लगातार प्रशासनिक अफसर, जनप्रतिनिधि लोगों को राहत पहुंचाने में लगे हुए हैं, उससे उम्मीद है कि लोगों को जल्द से जल्द राहत पहुंचेगी और ना सिर्फ राहत सामग्री उन तक पहुंचेगी, बल्कि जल्द ही उनको दो और तीन, दो से तीन दिनों में मानसून से भी राहत पहुंच जाएगी। ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए एमपी न्यूज़। नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।